नमश्कार स्वागत है आपको आप देख रहे हैं अपना उत्रप्रदेश मैं हूँ आपके साथ अनाया शर्मा शुरुआत करेंगे खबरों के विस्तार से उत्रप्रदेश की राज़ाने लखनव में 19-21 फरवरी तक ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 4.0 का आयोजन किया जाएगा उत्रप्रदेश के विकास यात्रा में युवाओं की भागेदारी सुनिश्यत करने को लेकर गौतम बुद्नगर खीक का उनिवर्सिटी में औरियंटेशन प्रोग्राम का आयोजन किया गया जसमें सेवानी वरत वरिष्ट आयेस अधिकारियों ने ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी को लेकर चात्रों से सनवाद किया और उसे करम में 19-21 फरवरी को जनपर सरपर भी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन किया जाएगा ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 4.0 का आगास हो गया है किस्फरवरी तक सेरेमनी का आयोजन किया जाएगा आपको बता दे और IAS अतिकारियों ने चात्रों से सेरेमनी के दोरान संबाद किये कई उनिविसिटी के चात्रों भी इसमें शामिल ओंगे ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 4.0 का आयोजन एकस फरवरी तक सेरेमनी का आयोजन किया जाएगा लखनों से ये तस्वीरे देख रहे हैं जहां पर ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 4.0 का आगास हो गया है ग्रहामंत्रिया मिश्या ने ट्वीट कर मिजुरम और अडूनाचल प्रदीश के लोगों को राज्यत्व दिवस की रातमिक्ता शुबकामना ही दी और उन्होंने कहा कि मिजुरम हमारी सांस्कृतिक टेपेस्ट्री की विविध पच्चिकारी एक जीवन तस्थान है और आगे की प्रगती और खुशाली की रापर मेरी शुबकामना है उनके साथ है और उन्होंने आगे कहा कि ये भी कहा कि प्येम मोदिक की सर्व समावेशी विकास की नीती ने आश्रिय जनक प्राकरतिक सुंदर्ता और जीवन सांस्कृतिक विविध से समरद राज्य की आर्थिक श्यमता को अनलॉक करने में बहुत योगदान दिया है वहीं उन्होंने आगे कहा कि आने वाले समय में अरुनाचल प्रदेश के लोग विकास की नई उचाईयों को चुछ हुएंगे किरवंत्रि आमित शाने ट्वीट किया त्वीट करते विए उन्होंने लिखा राज्य दिवस की शुपकामनाइदी और सभी को उन्होंने शुपकामनाइदी अरुनाचल प्रदेश मेजोरम के लोगों को उन्होंने बढ़ाई दी है दिवस की बधाईयां दी है शुबकाम नहीं ने रुनाच़ल प्रदेश औरback लोगों को बधाईयां शुबकाम ने दी है नबदाईया है उत्रप्रदेश में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को आकर्शत करने एवं आर्टिफीशल इंटेलिजेंस अधारत उद्योगों में अपार संभावनों पर मंतन के अंतरगत ग्राउंड ब्रेकिंग सरेमनी 4.0 के दूसरे दिन एफडी आई कॉनक्लेव में मुख्यमंत्री योग्या दितना सम्मिलत हुए इसके ग्राउंड ब्रेकिंग सरेमनी के चतुर्द संस्करण के आज की से एफडी आई कॉनक्लेव में मंजपर उपस्तीद केंद्रिय बानिज्य मुद्योग मंत्री मान्य सी प्यूस गोयल जी उत्तरप्रदेश सरकार में मेरे सयोगी मंत्रीगान सी नंद गोपाल गुप्ता नंदी जी शी जस्वंत सेनी जी अनिल राजभर जी प्रदेश के मुख्य सचेव सी दुर्गा संकर मिस्र जी अवस्थापना यो मद्योगी क्विकास के आयुक्त सी मनोच कुमार सिंगी प्रमुक्त सचेव अवस्थापना राज्यकी क्विकास अनिल कुमार सागर जी आज की से कारिक्रम में अपस्तित हैं हमारे सभी इस छेत्र से जुड़ेवे इन्वेस्टर्स और उपस्तित बेन और भाईयों मैं सबसे पहले कल के ग्लोबल इन्वेस्टर्स समेट के उपरांत पुत्तर प्रदेश की चप्दूर्थ ग्राउंड वेकिंग से रमने के आईजन के उसर पर आधने प्रधान मंत्री जी के द्वारा उत्तर प्रदेश के सामने जो लक्से तै किये गए हैं उन लक्सियों को समयबद तरीके से प्रदेश सरकार प्राप्त करेगी और आधने प्रधान मंत्री जी के संकल्पों के इंडूप उत्तर प्रदेश को भारत के ग्रोथ इंजन के रूप में स्थापित करने की प्रतिवत्ता के साथ आगे वड़ेगी आधने प्रधान मंत्री जी के मार्व दर्शन के लिए प्रदेश की पचीश करोड जनता की ओर से उनका हिर्दे से आवहार ब्यक्त करते हुए आज केस एफडियाई कॉन्क्लेब में उपस्तित केंद्रिया बानिज्य और उद्योग मंत्री मानिसी प्यूश गुज़ जी का मैं हिर्दे से अविनंदन करता हूं हम सब जानते हैं पिछले 6-7 शुर्सों में उत्थर ब्रदेश ने अपनी इमेज को बदला है ओ आज उत्तर ब्रदेश नए भारत का नया उत्तर ब्रदेश है और अगर कहें तो विर्षेळ भारत का बिक्षेद उत्तर ब्रदेश साथ वर से पहले उत्तरवर्देश देश का बिमारू राज्य हुआ करता था उत्तरवर्देश का मतलब देश के विकास का बैरियर ये माला जाता था लेकिन आज उत्तरवर्देश बिमारू राज्य की सेड़ी से उबर करके देश के एक अनलिम्टेट पोटेंशियल स्थेट के रूप में अपने आपको स्थाकित किया है उत्तरवर्देश में आज हमारे पास प्रकिर्ती भी है प्रमात्मा भी है और हमारे युवा प्रतिवासे भरपूर होने के नाते इस त्रवेली के माध्यम से हम आदने प्रदान मंत्रीजी के मारत दर्शन और नित्रत्त में उत्तरवर्देश को आगे बढ़ा रहे हैं इन साथ वर्सों में हमें उत्तरवर्देश की अर्थविवस्ता को दुगनी करने में सफलता पराप्त हुई और उत्तरवर्देश की प्रतिव्यक्तियाय को भी दुगना करने में सफलता पराप्त हुई उत्तरवर्देश को बिमारू राज्य से उभारने में में सफलता पराप्त हुई इसके पीछे आधने प्रभान मंत्री जी का वीजन था जिसे हम सब ने अपने मिसन के रूप में लेटर के और प्रभावी ढंग से अलग-अलग सेक्टर की पॉल्सीज बना करके कानून बिवस्ता के बहतरीन इस्तिती प्रदेश के अंदर दे करके जो माहूल बदला आज उसका पेड़ाम है कि शुरक्सा के साथ-साथ बहतरीन कानून बिवस्ता पचीस सेक्टोरियल पॉल्सीज के हलावा आज मुझे बताते हुए पिसंता है कि ग्राउंड बेकिंग स्रेमनी के इस चतुर्त संसकर्ण के साथ उत्तरवर्देश देश की अब छटी नहीं बलकि दूसरी बड़ी अर्थ विवस्तावी बन चुका है रेवनी सर्परस स्टेट के रुप में बेस्तापित है और FDI और Fortune Global 500 पॉल्सी लाने वाला देश के किसी राज्यों में से पहला राज्यों बन चुका है जो इस प्रकार की पॉल्सी लेकर के आया है हम सब जानते हैं कि तरप्रदेश की FDI से समंधित जो अब तक की स्थिती थी सन 2000 से लेकर के 2017 तक 17 वर्सों में जितना FDI UP में आया था 1923 के बीच में मात्र चार वर्स में हम उसके चार गुना FDI UP के अंदर आया जब सुरक्षा का माहोन होता है सरकार की स्पुस्त नीती होती है नियत साथ होती है तो हर निवेशक तो सुरक्षित वातावर्ण में निवेश करने का चुक होता है आज वातावर्ण उत्तर प्रदेश के अंदर बेखने को मिला है 14 फॉर्चुन ग्लोबाल 500 कंपनिया वर्तमान उत्तर प्रदेश के अंदर कार रथ हैं जिनमें सैमसंग है माइक्रोसॉप्ट है एलजी है पेप्सिको है नायरा इनर्जी है रिलाइंस इंडस्टीज है टाटा है हिंदुस्तान उनिलीवर है हायर है आईकीया है ऐसे 14 फॉर्चुन ग्लोबाल 500 कंपनिया उत्तर प्रदेश के अंदर आज कारे कर रही हैं सफलता पूर्वक अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने का कारे कर रही है और इसलिए उत्तर प्रदेश ने जब ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 अपना विजित किया था इसमें 400 विलियन युएस डॉलर के निवेस के प्रस्ताव उत्तर प्रदेश की FDI के बीम डिस्टिनेशन की रूप में उबहरने के एक नए संकेत करते थे लेकिन उनके सामने चैलेंज था और उस चैलेंज को ध्यान में रखते हुए आज जब हम लोगों ने एक पॉलसी दी है तो इस पॉलसी के पहद हम लोगों ने लैंड सबसीडी के लिए कैप्टल सबसीडी के लिए स्टैंप एंड रेजिस्टेशन में और एलेक्ट्री सिटी ड्यूटी में भी हम लोगों ने जो छूड़ दी है यहां फॉर्चून ग्लोबर फाइवंडेड कंपनियों के लिए यूपी एक निया ड्रीम डिस्टिनेशन बन करके उबरा है और इस दिश्य में जितने भी हमारे प्रदेश के अंदर या देश के अंदर दुनिया के अंदर ऐसे इंवेस्टर हैं उन सब को मैं अमन्पित करूंगा कि वे यूपी में आए यूपी में अपना सुरक्षित न आप भी ले यूपी आज इस दिसामें कुछ ने प्रेश्ट नेया प्रियास्त्रारंब किया है खास्तोर पर हम लोग देखते हैं कि पहले यहां पर सीम योगी अधित्यानाथ शामिल हुए भारत के अध्यक्सर श्यासोग हिंदूजा जी यूरोप के अध्यक्सर से प्रकास इंदूजा जी असोकाल मेंड के इस पूरे कारेक्ष्टम के जो यहां पर पुरी दिवास्ता देख रहे हैं जिनके मारत अधर्सम में यूपी गवर्मेंट के साथ में यहां पर यह मूईू आगे बढ़ा है श्यासोग हिंदूजा जी मंत्री मंदम के मेरे सभी सयोगी मंत्री का बित्तमंत्री शुरेश कुमार कर्णा जी और जोगिक विकास के मंत्री नंग कोपाल गुप्ता मंदी जी मसमी दिभाग के मंत्री से राकेश सचान जी इस शेत्र के लोगत्रीय किदाया गॉक्तर राजिश्वर सिंग्धी और अमारे प्रदेश सरकार के जो परिवहन मंत्री है प्रदेश के ओधविक विकास के आयुक्त से मनोच कुमार सिंग्धी हमारे विद्धायक विकास गुप्ता जी अन्य सम्मानित हमारे जन प्रतिनिधिकर्ण कि यूपी सीडा के हमारे स्रियों कि मयूर माहिस्वरी जी और हिंदुजा गुरुट से जुड़े वे सभी अलिकारिगंड कि आदे पुर्वान रून्तिजी के कड्रकम्नों से लेक्टिक्टिक का जो फ्लांट उत्रवदेश का पहला फ्लांट यांट के स्काफिक होने ज़ारा है जो शोकाल मुलेंड के मार्जम से अस्काफिक होने जारा है इस कारिक्रम को सुभारंब करने के लिए आज आपने यहाई जंग किया है मैं इसके लिए इंदुजा ग्रूप को असोगा दूलेंड को तुर्दे से बताई देता हूं अपनी सुप्कामनाई देता हूं प्रकास जी ने और अपोट जी ने अभी मुझे एक डबल डेकर अलेक्रिक मस्की चावी स्वापी मैं चाहूंगा कि चावी नहीं वल्कि आप जितने जल्दियों से प्रॉडक्शन करें पुरा पाजार ही ने बनके उत्तर भारत का पुरा बाजार उत्तम जब्यार करें और अकेले उत्तर पुदेश में हम जैसे इन्वेस्टर फेंडली कॉल्सी लेके आते हैं ऐसे इंवेस्टर को भी पुप्लिक फेंडली अपने निवेश को बनाना परेंगा एक लाख स्कूली बस है हमारे पाप इस सभी रिप्लेस हो जाएंगी इलेक्टिक बस में वसर पे इस निसामें हम लोगों ने अपने इस पर पर फोड़ा भी इने सेटिक लिया उत्तर प्रदेश में एक लाख पांच हजार से दिक हमारे पाद राजसु माओं और दो लाख से दिक मजरें अगर इन राजस्त एक लाख पांच को भी जोड़ना होगा तो भी सस्ती सेवा के लिए लेक्टिक बस सेवा अच्छी बैटरी मारें बन सकते हैं इसमें हम अपने प्रदेश के तमाम युवाओं को सब्सक्राइब के साथ जोड़ सकते हैं यहां पर हिदुजा गूरूप भी कुछ इनिसे की बुठाएं इस्टेट गौर्मेंट भी इसको आगे बढ़ाएं एक एक गाउं को जोड़ने के लग से किता है अध्यूर कर प्रदेश के अंदर गाउं को सहर से चोड़ने के लिए गाउं काप प्रोटक्त साले छेत्र में पी छोटे ट्रक्स आपके जो मने दूए हैं कि अधिन वाले हैं गाओं की सब्सक्राइब को इस प्रकार के प्रॉप को दूद को दूद को सहीतियों के साथ जोड़ करें भी सीटी के इंतार नहाने में व्योगता दे सकेंगे तो भी एक बहुत बड़ा मार्केट अकेले यूपी आपके पास है और यूपी का मतब यूपी नहीं है यूपी का मतब विहार भी मद्यकुदेश भी और नैपाल भी यूपी के साथ किसी ने किसी रूप में दुड़ा हुआ है यह सभी राची सुलिधा का लाब लेंगे प्रधान मंत्री जी के दौरा कारिक्त्रम संपन किया गया है दस लाग चौबीस हजार प्रूपी के लिवेज के प्रस्ताओं को जमिनी घरातर पर उतारने का कारिव हुआ है और आज असो का लेलेंट ने अपने कारिकों प्रारूपी कर दिया है इसके लिए मैं आप सब को दुड़े से वधाई देता हूं आदे प्रधान मंत्री जी के प्रक्रती आभार बेक्तर करता हूं विश्वास्पेक्तर करता हूं कि उत्रदेश का मार्केट आप कंजार कर है कितनी जल्दे और कितने तेजी के साथ आपने कारे को आगे बढ़ा सकते हैं अब यार इस दुरूप के निर्वत करेगा राच्यसरकार अपनी पॉल्सी के इंतरदर है खर एलेक्ट्रिक बस में कि 20 लाग रुपे तक की कि इंसेंटिव अपनी हूंसे दे रही है स्टेटरवियम कि पॉल्सी है आई है रेक्ट्रिक वेकिन के हमारे अपनी पॉल्सी अलग है इंवेस्टर के ने भी है और साथ-साथ ऐसके लिए भी पॉलसी हमारी आए बहुत अच्छी पॉलसी में से अगर उसका माप उठापाएंगे लोग की उठाने और इन्वेस्टर भी उठाने गा तो जो पनामंत्री जी का लक्स है कि नेट जीरो के लक्स को हमें प्राप्त करना ही होगा उस तिसां में यह रगत सी चलिए आपको सिधर ये चलते हैं लखनव जहां पर ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 4.0 का आयोजन किया गया है जस्तरान मुक्के मंत्री हो गया दिनाहात और प्धान मंत्री भी मौझूद रहें पार्टनर जो हमारी डिफेंट एस्टेशन हैं उनके सम्मानित प्रतिनिधीगन साथ ही साथ उत्रप्रदेश गौवर्मेंट के सीनियर ऑफिशिल सबसे पहले मैं विशेश धन्यवाद दूँगा हमारे पार्टिसिपेटिंग डिपार्टमेंट को महिला कल्यान, सोशल वेलफेर, बेसिक एजुकेशन, एग्रिकल्चर, डेरी, सारलम, नेडा, मेडिकल हेल्थ एन एजुकेशन, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, इंडेस् चेटी, यूपी टीएस्यू को, इसके साथी साथ हमारे जितने CSR के रिप्रेंटेटिव ओफिशेल्स को आज सम्मानित किया गया, उनको मेरी और से बहुत-बहुत बधाईया, साथी साथ आप सभी सम्मानित लोगों को, मैं एक आगरह भी करना चाहता हूँ, जिस प्रकार से इस बार के Groundbreaking ceremony 4 का theme रहा है, विकसित भारत, विकसित उत्तरत देश, और acceleration for nation, हमारा punchline है, तो मुझे पूरा विस्वास है, और चुकि इन्वेस्ट यूपी इसकी नोडल संस्था भी है, CSR कि जितने works होते हैं, तो आज जो portal launch किया गया है, सम्मानित मंच के माधियम से, उ कमिट्मेंट भी है कि CSR activities हम बहुत ही structured way में, एक accelerated way में कर सकेंगे, आप सभी से मैं एक बार पुना, तो फिलहार इस bulletin में हमारे साथ बसत नहीं है, आप से लेंगे विदा, नमशकार.